हलो फैंट्स वेल्कम बैक आज हम लोग एक नया सब्जेक्ट देश टार्ट करने जा रहे हैं हाई Всё इंजिनिरिंग काफी इंपोर्टन सब्जेक्ट है अगर हम लोग गेट की बात करते हैं तो दो से चार फूह पूछे आते हैं आई-ई-ए-स की बात करते हैं तो पांस से हाईवेज, तीसरा ट्रैफिक एंजिनिरिंग, फिर डिजाइन ओफ पेमेंट, फिर हाईवे मेटेरियल एंड टेस्टिंग एंड उसके बाद ट्रैफिक कंट्रोल एंड डिवाइसेज तो यह सारे टॉपिक समलोग पढ़ेंगे और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नि इंट्रोडक्शन, तो दोस्तों यहां से कई बार अबजेक्ट कुशन पूचे आते हैं, SSCO चाहें वो IESO, तो जो 20 एर रोड प्लान था, वो जैकार कमेटी ने सबसे पहले दिया था, जैकार कमेटी के 20 एर प्लान, तो यहां से कुशन पूचा जाता है, जो IRC है, इंडिय इसकी स्थापना 1929 में हुई, Central Road Research Institute इसकी स्थापना 1950 में हुई, तो आपको सिर्फ यह रटना है, IRC, आँगे कुशन यहां से पूचे आते हैं, कि कौन सा पहला 20 एर रोड प्लान था, या कौन सा दूसरा था, या कौन सा तीसरा था, और कुशन यहां से यह बनता है, कि यह किस पैटरन पे बने है, तो पहला 20 एर रोड पिलान था, वो था दा नाकपूर पिलान, और यह कब से कब तक था, यह 1943 से लेके 1963 तक चला, तो नाकपूर रोड प्लान के तहट, जो भी रोड बने, वो STAR and grid पैटरन पे बने, इस्टार और grid पैटरन कैसा होता है, दिगे, यह एक रोड यहां से आया, दूसरा रोड यहां से आया, तीसरा, चौथ और चौथा, तो यह एक इस्टार बन गया, और grid pattern ऐसा होता है, यह grids बननी होती है, ऐसा, तो यह हो गया है, star and grid pattern. सेकंड नंबर का है दा बॉम्बे प्लान नागपुर के बाद आया बॉम्बे प्लान तो ये 1961 से 1981 के बीच चला तीसरा रोट प्लान है दा लखनू रोट प्लान नेशनल हाइवेज सुड फॉर्म एसक्वाइर ग्रेड ऑफ 100 किलोमीटर इंटू 100 किलोमीटर तो ये चीजे यहां पे IRC की स्ताफना कब हुई और कौन सा प्लान पहले नंबर पे था कौन सा दूसरे नंबर पे कौन सा तीसरे नंबर पे यहां से कुश्चन आईएस में आया हुआ है लेंद आफ वेरियस क्लास ओफ रोट से अगर आपको एरिया दे रखा हो और लेंद आफ नेशनल ह स्कॉइर अाफ ओं 50 तो यहां पे एरिया किलोमीटर स्कॉइर में दे रखा होगा पचास से बहाग दे दे देंगे तो लैंद आफ नेशनल हाइवे नंबर आइगा की 100 किलोमीटर स्कॉइर्स के लिए हम लोगों को कितने किलो मीटर नेशनल हाइवे बनाना है दूसरा है इ तो 100 km के लिए हम लोगों को 2 km एनेच बनाना पड़ेगा ठीक है और 4 km एसे बनाना पड़ेगा यानि इस्टेट हाइवे आंगे बात करते हैं यहां से कुश्चन पूचा जाता है कि जो चंडीगड है उसमें कैसा रोट पेटरन दिया गया है तो यहां पे दिया गया है रेक् यहां ब count तो कनोट पलेस में ऐसा पेटरन दिया गया है और जो नाकपुर रोट पलान है उसमें उसमें इस्टार एंड ग्रिटट पैटरन दिया गया है यहां पे चंडीगड में कुछ ऐसा दिया गया है सारे रोट्स ऐसे बने यहां पर आंगे बात करते हैं Engineering Survey for Highway Locations तो यहां से IES में Question पूचा गया है यहां पर जो यह सरवे किये गए हैं Map Study, Reconnaissance, Preliminary Survey, Final Location तो इनका क्रम पूचा जाता है कि यह किस क्रम में किये जाते हैं तो पहला हो गया है Map Study, Map Study हम लोग क्यों करते हैं तो हम लोगों को अगर Highway की Location पता करनी है कि यह Highway कहां से निकलेगा तो Map Study से हम लोग बहुत सारे Roots एक बार में देखके पता कर सकते हैं कि Alternate और कौन-कौन से Roots हो सकते हैं तो Map में आसानी से देखके यह सब चीजें पता चल सकती हैं तो Map Study to Find Several Possible Alternate Roots फिर उसके बात करते हैं हम लोग रेकोनेसेंस सर्वे तो जो चीजें Map में पता नहीं चल पाती हैं वह हम लोग वहाँ पर फिर फिल्ड में जाके पता करते हैं जैसे वहाँ पर Values कितनी हैं, Pond कितनी हैं, Soil का Type क्या है, Approximate Values of Gradient, Cross Drainage Structures, कितने हम लोगों को Pull बनाना पड़ेंगे, Bridge बनाना पड़ेंगे To examine General Character of Area for Deciding Most Feasible Route, All Relevant Details Not Available in Map, Collected and Noted Down तो जो सबसे best route कौन सा होगा तो वो पता लगाने के लिए हम लोग यह सारी चीज़ें पता लगाते हैं कि किस route में कौन-कान सी चीज़ें पढ़ रही हैं तो जिसमें सबसे ज्यादा आसानी होगी तो वही route हम लोग choose करेंगे फिर जो चीज़े हम लोगों को map में पता नहीं चल पाती हैं तो हम लोग reconnaissance survey के द्वारा पता करते हैं फिर उसके बाद हम लोग करते हैं preliminary survey इसमें क्या करते हैं तो जो भी proposed alignment after reconnaissance हम लोगों को मिले हैं फिर उनका और detail में अध्यन करते हैं इसमें to survey the various alternate alignment proposed after reconnaissance and to collect all the necessary fiscal information details of topography drainage of soil तो preliminary survey में हम लोग क्या करते हैं जैसे हो गया estimate quantity of earthwork, leveling, soil survey, material survey, traffic survey, determination of final central line तो यह सारी चीज़े हम लोग preliminary survey में करते हैं यहाँ पर जो note है यह IES में question आया हुआ है sampling done up to a depth of 1 meter to 3 meter below the existing ground level in preliminary survey तो जो preliminary survey है इसमें हम लोग soil की sampling करते हैं 1 meter से लेके 3 meter तक उसको check करते हैं उसकी bearing capacity कितनी है क्या वो उतना load लेने के लिए capable है जितना उस पे आने वाला है अगर उसकी bearing capacity कम है तो फिर हम लोग वो route नहीं चूज करेंगे फिर हम लोग दूसरा route चूज करेंगे suitability of proposed location finally selected based on soil survey data तो जो final route होगा वो soil survey data के आधार पे हम लोग चूज करेंगे अगला है final location and detail survey the alignment finalized after preliminary survey on the field by establishing the central line तो final location and detail survey में क्या करते हैं हम लोग central line को establish करते हैं जो भी final route हम लोगों को preliminary survey के बाद मिला है उसमें हम लोग central line को फिर establish करते हैं तो यहां पर थोड़ा थोड़ा जानने की ज़रूरत है बस question यह पूँचा जाता है कि कौन से सर पहले करते हैं फिर कौन से दूसरे नमबर पर करते हैं फिर तीसरे नमबर पर कौन से करते हैं फिर चौटे नंबर पर कौन से करते हैं आंगे है classification of roads यहांसे question आया हुआ है तो primary system में expressways और national highways आते हैं और जो national highways पे milestone लगा होता है मील का पत्तर उसका color yellow color होता है यह JEE में question पूचा जाता है अगला है secondary system तो secondary system में state highways आते हैं MDR आते हैं major district roads तो जो state highway पे milestone लगा होता है उसका color green होता है और जो major district road होता है उसका color black या blue होता है जो milestone लगा होता है उसका color black या blue होता है अगला है tursary system rural roads तो rural roads में आते हैं Other District roads या village roads अगर यहां पर जो माइल इस्टोन है अगर उसका कलर औरेंज है तो समझ लीजिए आप विलिज रोट्स में चल लाए हैं तो दोस्तों यह आपका इंट्रोडक्शन कवर हो गया है आंगे हम लोग कवर करेंगे जिएमेट्रिक डिजाइन आफ रूरल हाइवेज तो अगर अनली विडियो में थेंक यू